हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे <clears throat> HUMAN REPRODUCTIVE SYSTEM में कुछ डायग्राम्स के बारे में। सबसे पहले sectional view of male pelvis showing reproductive system. Male pelvis जो रिप्रोडक्ट मेल REPRODUCTIVE SYSTEM को शो कर रहा है उससे रिलेटेड ये डायग्राम। <clears throat> ये अपना पेल्विस रीजन है और उस पेल्विस रीजन में मेल REPRODUCTIVE SYSTEM है। सबसे पहले ये वाला जो पार्ट है, दिस इज एन टेस्टिस, ठीक है। और टेस्टिस के चारों तरफ एक बैग लाइक स्ट्रक्चर दिखा रखी है covering, that is the scrotum. ये स्ट्रक्चर जो अपना है ये है अपना पेनिस, और पेनिस के अंदर ये ट्यूब स्ट्रक्चर क्या है, यूरेथ्रा स्ट्रक्चर। और पेनिस के हेड को हम लोग बोलते हैं ग्लांस पेनिस। फिर ग्लांस पेनिस को एक स्किन का फ्लैपर कवर अप करके रखता है जिसको बोलते हैं फोर स्किन, ठीक है, फोर स्किन। फिर ये वाले जो पार्ट हैं जैसे टेस्टिस से निकलने वाली ये ट्यूबुलर स्ट्रक्चर, ये होती है अपनी वास डिफेंस। वास डिफेंस ये यहाँ से रोटेट करते हुए यूरिनर ब्लेडर के चारों तरफ घुमाव करती है। ये मिडल पार्ट है अपना यूरिनर ब्लेडर, और यूरिनर ब्लेडर के ऊपर से अपनी यूरेथ्रा जा रही है, ठीक है। फिर ये <clears throat> वास डिफेंसेस आगे चलकर एक पार्ट में खुलती हैं जिसको हम लोग बोलते हैं seminal vesicle. This part, this part is the seminal vesicle. ये ऊपर से आने वाले ट्यूबुलर स्ट्रक्चर जो कहाँ पे आ रही है, यूरिनर ब्लेडर में आ रही है। These are the ureters. Ureters का मतलब पेशाब की नलियाँ हैं, ठीक है। यूरेटर्स, ये सेमिनल वेसाइकल, ये यूरिनल ब्लेडर। सेमिनल वेसाइकल आगे जाके कनेक्ट होता है इजैकुलेटरी डक्ट में। ये वाला पॉइंट, दिस कॉमन पॉइंट, ठीक है, this is the common point. ये क्या है, इजैकुलेटरी डक्ट है। इजैकुलेटरी डक्ट के अंदर ये इधर ये वाला और ये वाला पार्ट क्या है, प्रोस्टेट ग्लैंड है, प्रोस्टेट ग्लैंड है। फिर this is the rectum. Rectum क्या होता है, इट मीन्स हम लोग बात कर सकते हैं लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट होता है, लास्ट पार्ट रेक्टम। और रेक्टम लास्ट में ओपन होती है एनस से, एनस। तो ये पेल्विस रीजन है, ठीक है, रेक्टम और एनस, और ये अपना मेल REPRODUCTIVE SYSTEM. दूसरा पार्ट है अपना sectional view of the female REPRODUCTIVE SYSTEM. Female REPRODUCTIVE SYSTEM का सेक्शन रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
इसमें हम लोग एक्सटर्नल जेनिटेलिया और उससे रिलेटेड कुछ सिस्टम्स के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ये क्या है? ओवरी है, वन पेयर, ठीक है। फिर ओवरी एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन से कनेक्टेड हो रही है, ये फिंगर लाइक, जैसे अपने ये वाला स्ट्रक्चर, हाथ की स्ट्रक्चर, ऐसी स्ट्रक्चर बनी है ये, ये फिम्ब्री। <clears throat> फिम्ब्री के आगे ये जैसे हैंड की ये वाला जो पार्ट है, रिस्ट पार्ट है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है, ऐसे ये पार्ट क्या होता है? ब्रॉडर पार्ट इनफंडिबुलम। इनफंडिबुलम फिर आगे और जाके ओपन अप होता है, that is the ampulla. Ampulla फिर और आगे चल करके ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स में कनेक्ट होता है, ये एक ट्यूबुलर पार्ट में आके जाके open, that is the isthmus, ठीक है, ये इस्थमस, ये दोनों पार्ट में सेम है, इधर से कर लोगे तो ये भी ओवरी, ठीक है, <clears throat> फिम्ब्री, इन इनफंडिबुलम, एम्पुला और ये इस्थमस। दिस पार्ट, ये पार्ट क्या है? ये जो वॉर्म शेप है, ये यूट्राइन फंडस है, ठीक है, यूट्राइन फंडस है। ये वाला वाल, ये पार्ट, ये क्या है? यूट्राइन वाल है। यूट्राइन वाल तीन होती है, <clears throat> सबसे अंदर ही अंदर एंडोमेट्रियम, बीच वाली मायोमेट्रियम और बाहर ही बाहर पेरीमेट्रियम, तीनों पार्ट्स ये यूट्राइन वाल बनाती है। This part is the cervix and this part is the cervical canal, और ये पार्ट क्या होगी? अपनी वेजाइना होगी। तो ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है, सर्विक्स, सर्विकल कैनाल और वेजिना। ये पार्ट क्या होगा अपना? यूट्राइन वाल हो गया। यूट्राइन वाल तीन पार्ट से बना होता है, ये यूट्राइन फंडस होता है। This is the uterine cavity. <clears throat> ये मेल फीमेल REPRODUCTIVE SYSTEM का सेक्शनल व्यू है। फिर है sectional view of female pelvis REPRODUCTIVE SYSTEM। Female pelvis का REPRODUCTIVE SYSTEM का पेल्विक रीजन का सेक्शन देखते हैं तो इस टाइप से दिखाई देता है। इसमें कुछ पार्ट हैं, जैसे सबसे बाहर ही बाहर का आ, कुछ स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं। दिस पार्ट, ये वाला पार्ट क्या होता है अपना? वेजाइनल ओरिफाइस, वेजाइना की ओपनिंग होती है। जस्ट <clears throat> ये वाला पार्ट, ठीक है, लोअर साइड में, इससे वेजाइना से पीछे वाले साइड में lower side, this is the anus part, anus part है। वेजाइनल ओरिफाइस के अंदर ऊपर की तरफ जाता हुआ ये पार्ट, ये पार्ट क्या है? वेजाइना है अपना। दूसरा स्ट्रक्चर वही है पर सेक्शनल व्यू है, पेल्विस रीजन को शो करती है, ठीक है। वेजाइनल ओरिफाइस, वेजाइना और एनस।
ये पार्ट अपना labia minora, short lip like structures हैं। इसके ऊपर वाली ये फ्लैपर कवरिंग, ये labia majora, large lip like का स्किन के फ्लैपर्स होते हैं। This part is the urethra, यानी, अम, यूरिनर वेस्ट एक्सक्रीट करने वाला पार्ट है, यूरिन एक्सक्रीट करने वाला। This part is the clitoris, ये पार्ट के क्लिटोरिस मेल पेनिस के सिमिलर होता है। This is the pubic symphysis, pubic symphysis region है। ये वाला पार्ट यूरिनरी ब्लेडर है। दिस इज द यूट्रस, ये यूट्रस। <clears throat> फिर दिस इज सर्विक्स, और ये पार्ट क्या होता है अपना रेक्टम है। रेक्टम किसका पार्ट है? लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट होता है। तो ये फीमेल पेल्विस है, पार्ट वही है बट इनका जो व्यू है, सेक्शनल व्यू है, वो अलग-अलग फॉर्मेशन पोजीशन से दिखाई दिया है, अलग-अलग पार्ट्स को शो करने के लिए। नेक्स्ट है फिर sectional view of ovary. Ovary का सेक्शन व्यू है, जब ओवरी का सेक्शन हम कट करते हैं तो कैसा दिखाई देता है। ये ओवरी की स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन है। सबसे पहले ब्लड वेसल, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ये के ये, ये structure, these are the blood vessels. फिर ये फॉलिकल्स हैं जो <clears throat> डेवलप हो रहे हैं। सबसे पहले प्राइमरी फॉलिकल्स बनते हैं, ठीक है, प्राइमरी फॉलिकल्स, सेकेंडरी फॉलिकल्स, फिर ये टर्सरी फॉलिकल है। Tertiary follicle showing antrum. Tertiary follicle में ये जो दिखा, खाली स्पेस दिखाई दे रहा है ये एंट्रम है या कैविटी बोल सकते हैं इसको, ठीक है, एंट्रम है, ये एंट्रम कैविटी बोले। फिर आगे चल कर के ओवर ग्रोथ होती है, इसके अंदर इस टाइप की स्ट्रक्चर बनती है, इसमें और उसमें कुछ चेंजमेंट आ जाता है। ये बन गया अपना ग्राफियन फॉलिकल, ठीक है। अब ग्राफियन फॉलिकल जब मैच्योर हो जाता है तो उससे ओवम रिलीज हो जाता है, ये वाला, ये रिलीजिंग ओवम है और ये रेस्ट ऑफ ग्राफियन फॉलिकल। <clears throat> फिर रेस्ट ऑफ ग्राफियन फॉलिकल आगे धीरे धीरे डीजनरेट होना स्टार्ट हो जाता है, जो, आ, ग्रोथ करने की बजाय डीजनरेटिंग धीरे धीरे डिस्ट्रॉय होगा, तो कार्पस ल्यूटियम का फॉर्मेशन करता है। और कार्पस ल्यूटियम जब एकदम माइन्यूट हो जाता है, यानी एकदम नील के बराबर की कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो गया, तो वो स्ट्रक्चर क्या कहलाती है अपनी, कार्पस एल्बिकेंस कहलाती है। तो ये ओवरी का सेक्शन था, इसमें कुछ स्पेसिफिक पार्ट होते हैं, ब्लड वेसल्स होती है, primary follicle, secondary, tertiary. Tertiary follicle जब मैच्योर होता है तो ग्राफियन फॉलिकल बनाता है। ग्राफियन फॉलिकल मैच्योर होकर के क्या बनाएगा, ओवम्स बनाएगा। और ओवम रिलीज हो जाने के बाद में जो रेस्ट ऑफ ऑन द कवरिंग है, यानी ग्राफियन फॉलिकल्स में ओवम रिलीज हो गया और रिलीज्ड पार्ट के बाद में जो रेस्ट पार्ट है वो कॉर्पस ल्यूटियम बनाता है। Corpus luteum progesterone hormone secrete करता है, जिससे नेक्स्ट मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट हो सके, जनरेट हो सके।
फिर जब ये कंप्लीट प्रोसेस हो जाती है तो ये डीजनरेट होना लग जाता है, तो लास्ट में बचा जो पार्ट है वो क्या बन जाता है, कॉर्पस एल्बिकेंस बन जाता है। ये अपना <clears throat> कुछ व्यूज़ थे जिनसे हम लोग मेल REPRODUCTIVE SYSTEM, ठीक है, सेक्शनल व्यू के साथ में female REPRODUCTIVE SYSTEM, female REPRODUCTIVE SYSTEM pelvis region को शो करते हुए, और सेक्शनल व्यू ऑफ ओवरी की स्ट्रक्चर है। ये अपना reproduction, uh, REPRODUCTIVE SYSTEMS in human के टॉपिक्स कंप्लीट हो जाते हैं। Thank you.